हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ winter special बहुत ही फेवरेट सबकी डिश। तो मैं बनाने जा रही हूँ यहाँ पे मेथी की भाजी। तो यहाँ पे आपने देखा मैंने मेथी की पत्तियाँ पत्तियाँ एक साथ अलग अलग निकाल ली हैं। उसके बाद मैंने उसको ऐसे धो लिया है। आप लोग चाहें तो इसे पत्तियाँ तोड़ने के बाद इसको कट भी कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लहसुन की चार से पाँच कलियाँ छील ली हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने पूरी तैयारी कर ली कढ़ी की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या bajra ki roti बनाऊँगी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी गर्म किया। उसके बाद मैंने डेढ़ कप बाजरे का आटा लिया और जो गर्म पानी है उसको हल्का हल्का ऐसे डाल दिया मैंने इसमें। जब भी आप लोग इस ट्रिक से bajra ki roti बनाएंगे ना, आपकी रोटी कभी भी नहीं फूटेगी, टूटेगी, कुछ भी नहीं होगा, कोई भी क्रैक नहीं आएंगे। और गर्म पानी से पहले आटे को इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना और उसको दस से पंद्रह मिनट के लिए हमें रख देना है रेस्ट करने के लिए। उसके बाद जब तक ये रेस्ट करेगा तब तक हम यहाँ पे कढ़ी के लिए बैटर तैयार कर लेंगे बेसन का। तो यहाँ पे मैंने एक कप बेसन लिया था। उसके बाद मैंने इसमें नमक, हल्दी, लाल मिर्च और थोड़ा सा हींग डाल दिया है। और अगर आप लोग का मन करे तो यहाँ पे आप लोग थोड़ा सा जीरा भी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने जीरा ऐड नहीं किया। उसके बाद हम लोग पहले थोड़ा सा दही लेकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि कोई भी लम्स ना रहे। आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो बैटर है वो बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है सारे जगहों पे, अच्छे से, कहीं कोई लम्स नहीं है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे जो एक्स्ट्रा दही था उसको भी यूज़ कर लिया। मैंने यहाँ पे 500 ग्राम के करीब दही लिया है, खट्टा वाला दही है, मीठा दही नहीं है। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे अपने हिसाब से कि मुझे कैसी पतली या गाढ़ी कढ़ी चाहिए उस हिसाब से मैंने यहाँ पे पानी ऐड कर लिया है और मैं इसको अब साइड में रख दूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे अब सबसे पहले लगाऊंगी कढ़ी का बघार। तो यहाँ पे कढ़ी का बघार हमेशा ना मस्टर्ड ऑयल से ही लगाओ। क्या होता है मस्टर्ड ऑयल से ना कोई भी सब्जी बनाओ उसकी जो जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा होता है, इसलिए हमेशा मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने दो सूखी लाल मिर्च डाली है और इसमें शायद पानी पड़ गया था इसलिए ये ऐसे थोड़ा छींटे अलग से आ रहे हैं ऊपर। उसके बाद मैंने यहाँ पे जीरा, मेथी, राई और मीठी नीम डाल दी है। इसको मैं थोड़ी देर पकाऊंगी, एक से डेढ़ मिनट। उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे अदरक डाली बारीक कटी हुई, लहसुन के लिए मैंने ऐसे ही डाल दी, कट नहीं किया है। और दो हरी मिर्ची डाली, इसमें से एक हरी मिर्ची को मैंने बीच से कट करके डाला है। और जब भी थोड़ा एक दो मिनट पक गया तो मैंने यहाँ पे प्याज ऐड कर दिया है। आप लोग चाहें तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। और उसके बाद मैं इसको ऐसा धीमी आंच में पकाती रहूँगी। प्याज को मैं जला जलाना नहीं है, लेकिन हल्का ब्राउन होने तक हमें उसको पकाना है। और methi ki kadhi ना बहुत ही टेस्टी लगती है और ठंडियों में क्या होता है ना, मेथी नुकसान भी नहीं करती है और फ्रेश मेथी मिलती है तो अच्छा लगता है बनाना। अदरवाइज़ और सीज़न में तो फिर हमें कसूरी मेथी यूज़ करनी पड़ती है। तो विंटर में जो हरी मेथी आती है ना उससे इसकी कढ़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। यहाँ पे मैंने एक कटोरी के करीब मेथी यहाँ पे ऐड कर दी है। अब मैं इसको भी अच्छे से पकाऊंगी ताकि मेथी का कच्चापन और कड़वापन दोनों ही निकल जाए। और यहाँ पे देखिए मेथी हमारी पक रही है अभी। इसको दो से पाँच मिनट पकाना है। फिर यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है ताकि ये अच्छे से पक जाए, सॉफ्ट हो जाए।
bajra ki roti ना ज़्यादातर ऐसा होता है कि हम लोगों की टूटी जाती है, लेकिन जैसे गर्म पानी में आप लोग उसको 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे ना आटा मिक्स करके, तो आपकी रोटी कभी क्रैक नहीं होगी। और जो ये अनाज होते हैं, बाजरा हो गया, मक्का मक्का हो गया, इन सब के जो आटे होते हैं ना, इनकी रोटियाँ हमेशा टूटती ही हैं। तो अगर थोड़ा बहुत वो साइड से क्रैक भी हो रही है ना, तो आप लोग ये ना सोचें कि आपकी रोटी मतलब परफेक्ट नहीं बनी है, ये थोड़े से होते ही हैं। ये जो अनाज होते हैं ये थोड़े से ऐसे होते हैं जो उनकी रोटियाँ बिल्कुल स्मूथ गेहूँ के आटे की जैसी नहीं बन सकती। उसके बाद यहाँ पे मेरी मेथी पक गई थी, मैंने यहाँ पे थोड़ा इसमें पानी ऐड किया था आधे कप के करीब, ताकि मेरी मेथी और अच्छे से पक जाए और जो सारे मसाले हैं इसमें लहसुन, अदरक और मिर्च वगैरह, इनका फ्लेवर मेथी में भी अच्छे से आ जाए, सारे मसाले एक दूसरे को ऑब्जर्व कर लें। फिर उसके बाद मैंने जो घोल बनाया था उसको मैंने इसमें ऐड किया। और ध्यान रखें जब भी kadhi का घोल हम लोग इसमें ऐड करेंगे ना तो kadhi को चलाते रहना है, उसको छोड़ना नहीं है तब तक जब तक कि उसमें बॉयल ना आने लगे। ऐसे में क्या होता है ना, हमारी kadhi फटती नहीं है, वरना kadhi फट जाती है, जिससे टेस्ट में तो कुछ भी अंतर नहीं आता, लेकिन देखने में ना उसमें वो छोटे छोटे दाने दाने से हो जाते हैं जो वो अच्छी नहीं लगती। इसलिए कोशिश यही करें कि kadhi जब भी बनाए ना तो जब तक उसका पूरा घोल उबलने ना लगे तब तक उसको चलाते रहें। और यहाँ पे मैंने जितना पानी वहाँ पे ऐड किया एक गिलास के करीब उतना ही ऐड किया। अगर आप लोगों को पतली kadhi पसंद है तो आप इसमें लोग इसमें दो गिलास के करीब पानी और ऐड कर सकते हैं। और methi ki kadhi बहुत ही टेस्टी लगती है, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही सिंपल और इजी ट्रिक है। यहाँ पे देखिए मेरी kadhi ना अब हल्का हल्का इसमें उबाल आने लगा है, काफ़ी हद तक ये पक गई है ऑलमोस्ट। और ये देखिए बॉयल, जहाँ पे अब ये इसमें बॉयल आने लगे वहाँ पे हमें ना इसको चलाना छोड़ देना है और गैस की फ्लेम को कम कर देना है। करीब तीस मिनट तक हम इसको ऐसे ही पकाते रहेंगे। और जब ये बहुत अच्छे से पक जाएगी ना तो इसमें फिर हम लोग थोड़ा सा बघार लगाएंगे, जिसके लिए बघार मैं तैयार कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे एक स्पून के करीब घी डाला है, हींग डालूंगी अब यहाँ पर, और यहाँ पे जीरा और राई। आप लोग चाहें तो यहाँ पे खड़ा धनिया और मेथी भी डाल सकते हैं, मुझे और मेरे घर में लोगों को नहीं पसंद है इसलिए मैंने ऐड नहीं किया। और दो सूखी मिर्ची डाल दी है और लहसुन की कलियाँ भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, पर मैंने सिर्फ अदरक ही डाली है कट के लंबे लंबे स्लाइस में। और यहाँ पे ये देख सकते हैं मेरी kadhi हो चुकी है, ऑलमोस्ट पक गई है। मैंने फ्लेम को बहुत ही कम कर दिया और मैंने जो बघार तैयार किया था मैं यहाँ पे तड़का लगा दूँगी, उसको ढक दूँगी ताकि जो इसका फ्लेवर है बघार का वो पूरी kadhi में अच्छे से मिल जाए और हमारी kadhi और ही ज़्यादा सौंधी आए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो kadhi है वो बनके तैयार हो गई है। और अब मैं इसमें लास्ट में हरा धनिया डाल देंगे हम लोग। अभी मैंने kadhi हमारी बन गई है और मैंने उसको साइड में रख दिया। उसके बाद जो मैंने ये आटे को, bajre के आटे को रेस्ट करने के लिए छोड़ा था, उसको एक बार और बहुत अच्छे से मिलाना है ताकि एक फ़ाइनल टच आ जाए और हमारी रोटियाँ बिल्कुल ही ना टूटें। बाजरे का आटा क्या होता है ना, हमारे पेट के लिए भी बहुत हल्का माना जाता है। जिन लोगों को अल्सर और एसिडिटी की मतलब दिक्कत होती है वो लोग बाजरे के आटे का यूज़ कर सकते हैं। इसकी रोटी, इसका चीला, इसके कटलेट, सब कुछ ही बहुत अच्छा बनता है। आगे जाके मैं आप लोगों से इसका कटलेट भी शेयर करूँगी बाजरे के आटे का।
और डायबिटीज़ वालों के लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होती है bajra ki roti तो उन्हें प्रेफर करना चाहिए कि वो लोग bajra ki roti ही खाएं। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने बाजरे को ले लिया था, उसकी एक लोई ले ली थी और उसको हल्के हाथों से लोई बनाने के बाद देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से इसको बेलना है, ज़्यादा इसमें ज़ोर नहीं लगाना है क्योंकि नहीं तो ये और ज़्यादा टूट जाएंगे। आप देख रहे होंगे इतना आटा मिक्स करने के बाद भी हल्का हल्का साइड से क्रैक होगा, लेकिन बीच से हमारी रोटियां नहीं फटेंगी। मेरी एक रोटी बन गई है, सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पे दूसरी रोटी भी बेल लूँगी। आप देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से, बहुत ही हल्के हाथों से। और आप देख सकते हैं हमारी रोटी भी इतनी अच्छी बनी है। बाजरा ना हमारे लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, तो हमें बाजरे का यूज़ करना चाहिए। आप भले ही रोज़ नहीं कर सकते पर हफ्ते में एक दो बार हमें bajra ki roti ज़रूर खाना चाहिए। और जो बाजरे के आटे के साथ साथ जो खड़ा बाजरा होता है ना, उसका भी हम लोग जैसे स्प्राउट्स वगैरह खाते हैं ना, उसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, वो भी हमारे लिए बहुत अच्छा होता है। एनीमिया की शिकायत कम होती है और बच्चों में जो हमें एनीमिया की प्रॉब्लम हो जाती है ना, वो भी बाजरा खाने से कम होती है। तो बच्चों के लिए भी इसका हलवा और ये जो खड़ा बाजरा होता है ना, इसकी खीर बना सकते हैं हम लोग, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और bajra ki roti और methi ki kadhi, ये कॉम्बिनेशन तो बहुत ही भिंड मुरैना साइड बहुत ही चलता है। गरम गरम रोटी में बढ़िया घी लगा के और kadhi के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप लोग को मेरा video कैसा लगा मुझे बताइएगा। Thank you, thanks for.